प्रेंड्स यहां पर देज की सभी एइरपोर्टों के बाद अब हैदराबाद एयरपोर्ट का नम्मर आ रहा है और पुरिद Skma इसके लिए हैदराबाद ने कुछ इस तरह की तयारी की है जिसे की एरपोर्ट स्टाफ और पैसेंजर्स के बीच जीरो कॉंटक्ट रहेगा यानि कि अब पैसेंजर्स एरपोर्ट की स्टाफ के टच में नहीं आते हुए उनकी सारी की सारी प्रोसेस आटोमेटिक पूरी हो जाएगी आपको बता दे कि इसके लिए हैदराबाद एरपोर्ट ने एक स्पेशल तरीके का हाई डैफिनेशन कैमरा टर्मिनल बिल्डिंग में लगाया हुआ है जहाँ पर पैसेंजर्स को अपना फोटो, आईडी प्रूफ, अपना पास उस कैमरे में दिखाना पड़ेगा जिससे की CISF की टीमें उस कैमरे से ही उस डॉक्यूमेंट को वेरिफाई करके पैसेंजर्स को आगे के लिए एलाउ कर देंगी यहाँ पर आप पैसेंजर्स, CISF की टीमों को अब अपना कोई भी डॉक्यूमेंट सीर नहीं करेंगे और इसके अलावा आपको बता दे कि एरपोर्ट पर कुछ इस तरीकी की वेवस्ता होगी कि पैसेंजर्स अपने बोर्डिंग कार्ड, बैगेश टैग, खुदी कलेक्ट कर लेंगे बिना किसी एरपोर्ट स्टाफ के टच में आई हुए इन सभी तयारियों को देखते हुए ये लगता है कि हैदराबाद एरपोर्ट ने एक कदम आगे की तयारी की है आने वाले समय को देखते हुए आप क्या सुचते हैं हैदराबाद एरपोर्ट के बारे में आपने विचार कमेंट्स करके बताएं विडियो अच्छी लगी हो तो इस विडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आये हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले